तुला राशि वालों का आने वाला दिन यानी कि 23 मई 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 23 मई 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है एकादशी, नक्षत्र है हस्त, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है रविवार। आने वाले समय में सूर्य उदय का समय है पाँच बज के छब्बीस मिनट में, सूर्य अस्त का समय है सात बज के नौ मिनट में। ऋतु है ग्रीष्म। आने वाले समय का दिन काल है तेरह घंटे बयालीस मिनट चौवालीस सेकेंड का। महीना है वैशाख। मित्रों, आने वाले समय में शुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के चालीस मिनट एम से बारह बज के पैंतालीस मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है पाँच बज के बीस मिनट पीएम से छः बज के दस मिनट पीएम तक। राहु काल शुरू होता है पाँच बज के छब्बीस मिनट पीएम से सात बज के नौ मिनट पीएम तक। मित्रों, आने वाले समय में दिशा शूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो ये था आज का पंचांग। इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है तो आप उसे भी सुने ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके व्यापार, आपके व्यवसाय के बारे में। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपके कामकाज में आपसे कोई भी गलती हुई थी तो आने वाले समय में उसका परिणाम आपको भुगतना होगा। तो मित्रों, आने वाले समय में अपने व्यापार, अपने व्यवसाय के क्षेत्र में आपको बहुत ज़्यादा सावधानी बरतनी चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके वैवाहिक जीवन, आपके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो आपका वैवाहिक जीवन सामान्य रहेगा, न ज़्यादा मजबूत न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपके वैवाहिक जीवन में कोई भी परेशानी था तो आने वाले समय में उस परेशानी का अंत आपको करना चाहिए। मित्रों, आप में से जो भी जातक सामाजिक कार्य करता है तो आने वाले समय में आपके सामाजिक जीवन में आपके समय का सपोर्ट, आपके समय का साथ आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके सामाजिक जीवन में आपके जान पहचान के लोग आपकी सहायता बहुत ज़्यादा करेंगे। मित्रों, आप में से जो भी जातक छात्र हैं, विद्यार्थी हैं, तो आने वाले समय में अपने पढ़ाई लिखाई, अपने शिक्षा के क्षेत्र में समय के दुरुपयोग से आपको बचना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके पढ़ाई लिखाई में परेशानी का सामना आपको करना पड़ेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है सिल्वर एवं सफेद। आपके लिए भाग्यशाली अंक है पाँच यानी कि फाइव। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको बाबा भैरव की पूजा करनी चाहिए। अपने पूजा पाठ से आपको बाबा भैरव को खुश करना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें। धन्यवाद।